कि अभी अपन बात कर रहे थे कि इन लोगों का आखरी में उद्देश क्या साध्य करना है कि हिंदू धर्म का राज लाना है कि दोजार बाविस में चोविस में आएगा यह सब तो एक केबल एक यूटोपियन नहीं एक अंदविश्वा सी कलपना इसके अलावा कुछ भी नहीं है क्योंकि यह चक्रत उल्टे गुमाएं नहीं जा सकता नॉट पॉसिबर इस देश में 40% शुद्र लोग है यह 40% शुद्र लोग तो अपना अधिकार छोड़ने वाले नहीं है जो उनको प्राप्त हुआ है दोजार सालों बात प्राप्त हुआ है जी जान से लड़ेंगे हो इसलिए यह फिर से मनुस्पृति और उस धंग का एक हिंदु धर्म पूरे भारत में इस्टेबलिश हो और फिर बात में पूरे दुनिया में इस्टेबलिश हो इसके तो कोई गुंजाईश नहीं यह फैनेटिकल कलपना है असंबाव कलपना है मुर्गता की कलपना है यह हो गया लांग टर्म लेकिन तात्कालिक तो भी उनके उद्देश सफल हुए क्या पहली बार उन्होंने बालगंदर रंगमंदीर में मुझे पर हल्ला किया 2006 में क्योंकि महराष्ट सरकार ने विधान सबाव में जो कानून परित किया वो मेरे करण किया ऐसा उनको लगता था मुझे मेरा गला दबोच कर मार डालने के कोशिश के बात उलट गे याने पहले एक गंडे का भाशन है बिच में उनका एक व्यक्ति स्टेज पर चड़कर आता है बालगंदर रंगमंदीर पुना में मेरी मुंड़ी पूरी तरह से पकड़ लेता है जकड़ लेता है और उस जरीए मुझे मारा डालने के कोशिश करता है और ऊसे एक शेंड मेरा कार्यकरता दैव्यूरा करता है कि ज़ोर से एक लट से प्रहार करता है जिस ही व्यक्ति मुझे पकड़ा था उसको उसके कंदे पर उसकी पकड छुट जाती है वो भी गिरता है मैं भी गिरता हूँ सब लोग दवड कर उपर स्टेज पर आते हैं और जो भी इनके लोग उनके हाथ में लगते हैं उनको दस मिनिट तक स्टेज पर पिटते रहते हैं जिसने मेरी मुंड़ी दबोच कर मुझे मारने के कोशिश की वो भाग जाता है वो नहीं किसी को मिलता है काफी लड़किया होती है वो भी भाग जाती है लेकिन जितने मिलते हैं उनको 10 मिनिट तक 12 तक स्टेज पर पिटा जाता है ये सब वीडियो रेकॉरडिंग हो चुका है और उसके बाद में शांती से गंटा का रेकरम पूरी तरह से चलता है अब उसका रंड क्या हो गया शायद उन्होंने कभी कलपना नहीं कि थे कि ये लोग इतने तयारी में होगे आम आदमी भी हमको पीटेंगे इसकी उनको कलपना नहीं होगे बहुत बड़ा शडियंत्र था इसके बारे में विस्तार से मैं बाद में कहूंगा केवल अभी इस प्रश्ण के जवाब के लिए जितना आवश्यक था उतनी बात कहकर आगे जाओंगा उससे मेरा कुछ नुकसान हुआ क्या मैं दबकर घर में बैठा क्या उल्टा और ज़्यादा काम करने लग गया मेरा संगडन और ज़्यादा तीवरता से काम करने लग गया बाद में इन्होंने बहुत प्रयास किया कि कानून नहीं होना चाहिए महाराष्ट में शायद उसमें वो सफल हो गए बाकि कुछ पॉलिटिकल पारिटिस के सहयोक से कानून अठका रहा विदान सभा में पारित हुआ लेकिन विदान परिशत में पारित नहीं हुआ फिर वो जीरो पर आया उनको ऐसा लगता था कि डॉक्टर नरेंद्र दाबलकर यह अंदविश्वास के खिलाब काम करते हैं धर्म के खिलाब काम हैं और दूसरा यह कानून करने के लिए कोशिश करते हैं अब मानों पर तो अटेम्ट कर चुके हैं सक्सेस नहीं हुआ तो उन्होंने डॉक्टर नरेंद्र दाबलकर को मारने के बाद काम खत्म हुआ कि उल्टा हम जो इतने सालों से काम करते आए डॉक्टर नरेंद्र दाबलकर जी के मरडर के बाद में दिया इस काम की चर्चा पूरे देश में होने लगी अंदश रद्धा निर्बुलन की कानून की चर्चा पूरे देश में होने लगी और डॉक्टर नरेंद दाभूलकर का मरडर होने के बाद में महाराष्ट सरकार ने तब कॉंग्रेस और राष्टवादी का गवर्मेंट था निरने लिया कि हम इसका ओर्डिनंस निकालेंगे और बात में मैं था मैंने प्रयास करकर सभी पक्षो का पॉलिटिकल पारडिस का स समर्थन प्राप्त किया और करीबन सबके सहमति से 2013 में और डिसमबर में जो आखरी अधिवेशन था उसके बाद में चुनाओ थे उस अधिवेशन में ये कानून पूरी तरह से दोनों सभागुरूह में विदान परिशत में और विदान सभाव में पारित हुआ और पर्मन मेरा संगटन भी बहुत ताकत से काम करने लग गया डॉक्टर दाबोलकर का भी संगटन काम करने लग गया कई काम तो रुका नहीं किसका नुक्सान हुआ केवल एक व्यक्ति को इस दुनिया से जाना पड़ा फिर उन्होंने एडोकेट गोविन पांसरीजी को मारा गोविन पांसरीजी को चारपास डिस्टिक के दूर के लोग पहिचानते नहीं जैसे विदर में बहुत कम लोग उनको जानते थे, मराठवड़ा में फुड़े बुद्ध जानते थे, पशिव महराश्च में केवल जानते थे, एसिस्टिती थी गुविन पांसरी जी का मरडर होने के बाद में पूरा महराष्ट उनको जानने लगा और उनकी जो खासियत थे वो केबल कम्मिनिस्ट कारेकरता नहीं थे उन्होंने शीवा जी बहुत अच्छे डंग से लोगों के सामने रखा था उनका एक बहुत ही प्रसिद्ध किताब है खरा शीवा जी कोन होता उन्होंने पूरे महराष्ट के कई लोगों को एक पुरोगा में शीवा जी के तरब देखने का एंगल दिया है तो यह जो सबसे बड़ा उनका काम था उसके पहले बहुत कम लोगों को मलूम था कि गोविन उनका मर्डर होने के बाद में वह बात इतनी चर्चा में आए कि पूरे महराष्ट को मालूम हुआ पूरे देश पर में उस शीवा जी की और शीवा जी खरा कोन हो था इस किताब की चर्चा हुए और जो शीवा जी वो लोगों तक पहुचाना नहीं चाहते थे वो यह शीवा जी पहुंच गिये आम आदमी का शीवा जी रहते ही सा राजा शीवा जी फाइदा क्या हुआ अभी दो लोग महराष्ट के होने के कारण उनके मर्डर्स के बाद में किसी का कोई काम नहीं रुका हाँ एक व्यक्ति जाने के बाद में उसके नजदिक के लोगों का और उसके संगडन का जो नुकसान होता है उतना हुआ है लेकिन उससे ज्यादा उस काम को महतुआने के कारण उसका फाइदा भी बहुत ज्यादा मिला तो इनका जो उद्देश है इंसानों को मारकर उनका काम रोकने का वो तो रुकता ही नहीं उल्टा बढ़ता है ऐसे मर्डर्स को दपकर पूरी तरह से कोई रुकता तो है नहीं इस कारण बाबा इतनी डर अभी लोगों के दिल में पैदा हो गया कि कोई अंदेश रद्दा निर्मल का काम करना नहीं चाहता ऐसा भी नहीं हुआ है उल्टा काम तो बढ़ती गया है तो उनका जो अंतीम उद्देश है वो भी सफल होने की कोई गुंजाईश नहीं है और तातकलिक जो उद्देश ह वो तो एक टका भी सफल नहीं होता है उल्टा उनके उपर रियक्ट होता है उल्टा उस काम को ज्यादा बढ़ावा मिलता है उसको महत्व प्राप्त होता है और लोग ज्यादा हिम्मत से उस काम में जुड़ जाते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो उसे जर लेने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाए नए वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाए